दूधनाथ मौर्य बने सहजनवा विधानसभा के प्रभारी। खजनी। सपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के निर्देश पर प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल ने दूधनाथ मौर्य को सहजनवा विधानसभा का प्रभारी बनाया है। दूधनाथ मौर्य के बनने से कार्यकर्ताओं में खुशी की लहर दौड़ पड़ी। खजनी क्षेत्र में पहुंचते ही कार्यकर्ताओं ने दूधनाथ मौर्य को फूल मालाओं से लाद दिया। दूधनाथ मौर्य वर्तमान में जिला उपाध्यक्ष हैं। इनके मनोनयन पर जिलाध्यक्ष रामनगीना साहनी, पूर्व जिलाध्यक्ष प्रहलाद यादव, खजनी विधानसभा प्रभारी हरि यादव, मिर्जा कादिर बेग, जितेंद्र सिंह, मुन्नीलाल यादव, परशुराम निषाद, सुमन पासवान, ईश्वर चंद मदेशिया आदि लोगों ने बधाई। विश्व ब्राह्मण परिषद ने जिलाध्यक्ष की घोषणा की। खजनी। गोरखपुर जनपद में विश्व ब्राह्मण परिषद का गठन किया गया, जिसमें सर्वसम्मति से जिलाध्यक्ष के पद पर ब्रिजेंद्र नाथ त्रिपाठी उर्फ भोलू के नाम की घोषणा की गई। इस पद के नाम की घोषणा होते ही जिला प्रभारी अमित कुमार पांडे, महामंत्री मनोज मिश्रा, अभिषेक मिश्र, शशि शेखर पांडे, सचिन राम त्रिपाठी, सौरभ शुक्ला, सुमित पांडे, धरणीधर राम त्रिपाठी, प्रभात दुबे, जुकुल किशोर, प्रिंस शुक्ला, हौशिला तिवारी, कुलदीप तिवारी, अमित तिवारी, गोरख तिवारी आदि लोगों विधानसभा अध्यक्ष बनाए जाने पर खुशी। हरपुर बुदहट। सपा जिला अध्यक्ष रामनगीना साहनी ने प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल के दिशा निर्देश का पालन करते हुए गिरीश यादव को लगातार दूसरी बार सहजनवा विधानसभा अध्यक्ष बनाए जाने पर हरपुर चौराहे पर कार्यकर्ताओं ने एक दूसरे को मिठाई खिलाकर खुशी का इजहार किया। इस अवसर पर मुख्य रूप से अजीत यादव, प्रदीप कुमार यादव, ताज मोहम्मद उर्फ मजनू, विपिन, आलोक, राकेश यादव, जीत बहादुर, जय सिंह, राधेश्याम, कौशल मौर्य, अनूप सहित अनेकों कार्यकर्ता। सूरज कुंड धाम नगर निवासियों ने मोबाइल टावर लगाने का किया विरोध। गोरखपुर थाना गोरखनाथ के अंतर्गत सूरजकुंड धाम नगर स्थित बिलंदपुर काली मंदिर के पास एक नेता द्वारा अपने आवास पर घनी आबादी में मोबाइल टावर लगवाया जा रहा था, जिसके विरोध में भारी संख्या में स्थानीय नागरिकों ने विरोध प्रदर्शन किया और नागरिकों ने आरोप लगाया कि पुलिस प्रशासन भी मिली भगत से ही घनी आबादी के क्षेत्र में मोबाइल टावर लगवाने का कार्य अब्दुल अंसारी द्वारा किया जा रहा है, जो कि निराशाजनक है। मोबाइल टावर से अनेक प्रकार के रेडिएशन निकलते हैं, जो कि वहां पर रहने वाले आम जनमानस के लिए बहुत ही हानिकारक हैं। प्रदर्शन कर रही महिलाओं ने कहा कि उनके कॉलोनी में अनेकों परिवार में छोटे छोटे बच्चे तथा बहुत सी गर्भवती महिलाएं हैं। इस पर गोरखनाथ थानाध्यक्ष सहित पुलिस प्रशासन का कहना है कि यदि द्वेषपूर्ण रवैया रहा तो नागरिक आंदोलन करने के लिए मजबूर होंगे तथा मुख्यमंत्री।
आरपीएस पब्लिक स्कूल के छात्रों ने लहराया अपना परचम। गगहा। आरपीएस पब्लिक स्कूल के छात्र तथा छात्राओं ने दसवीं की परीक्षा में शानदार प्रदर्शन किया। प्रबंधक मुनेंद्र सिंह बबलू ने छात्र छात्राओं के शानदार प्रदर्शन पर हर्ष व्यक्त करते हुए अभिभावकों और शिक्षकों के प्रति आभार प्रकट किया तथा साथ ही साथ छात्र तथा छात्राओं के उज्जवल भविष्य की कामना। पत्नी से रूठा पति चिलवा तरैना पुल से लगाया छलांग। गोला थाना क्षेत्र के ग्राम पंचायत जानीपुर हरीश चंद्र गौड़ पुत्र स्वर्गीय फेंकू गौड़ अपनी पत्नी से आए दिन झगड़ा करता है। किसी बात को लेकर सुबह ही दोनों में कहा सुनी हो गई, जिससे नाराज पति ने चिलवा पुल पर आकर छलांग लगा लिया। गनीमत रही कि सुबह परसा के कुछ युवक उसी तैराना में नहा रहे थे, जो उसे डूबता देख तैर कर उसके पास पहुंचे और किसी तरह उसे बचा लिए। इसके बारे में पता करने पर पता चला कि वह मानसिक रोगी कभी-कभी तीन चार दिन तक घर नहीं आता। सपा के राजेश कुमार यादव चिल्लूपार विधानसभा अध्यक्ष मनोनीत गोला गोरखपुर। समाजवादी पार्टी हाईकमान से आदेशानुसार प्रदेश अध्यक्ष नरेश उत्तम पटेल के निर्देशानुसार जिला अध्यक्ष नगीना प्रसाद साहनी के संस्तुति से गोला विकासखंड के ग्राम सभा ददरा काष्ठ मटिहानी तिवारीपुर निवासी सरल स्वभाव के धनी व मृदुभाषी राजेश कुमार यादव को समाजवादी पार्टी का चिल्लूपार विधानसभा अध्यक्ष मनोनीत किया गया है। पार्टी ने इनके अच्छे व्यक्तित्व और पार्टी के प्रति समर्पण को देखते हुए पुनः विधानसभा अध्यक्ष चिल्लूपार मनोनीत किया है। श्री यादव ने अपने मनोनयन पर पार्टी हाईकमान, प्रदेश अध्यक्ष व जिला अध्यक्ष सहित पार्टी के पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं आभार व्यक्त करते हुए कहा है कि पार्टी नेतृत्व के द्वारा मुझे इस पद के लिए काबिल समझते हुए पदासीन किया है। राकेश यादव, धीरज दुबे, सलीम काजी, करुणेश यादव, बांकेलाल यादव, रामनिवास निषाद सहित पार्टी के पदाधिकारी व कार्यकर्ताओं ने बधाई दी है। सड़क की हालत दयनीय, बने गड्ढों में फंसे ट्रक सता रही दुर्घटना की आशंका। गोला गोरखपुर। उपनगर गोला के चंद चौराहे पर कौड़ी राम मार्ग की हालत बद से बदतर हो गई है। बारिश के कारण सड़कों पर छोटे बड़े गड्ढे बन गए हैं, जिसमें आए दिन छोटे से लेकर बड़े वाहन उस गड्ढों में फंस जा रहे हैं। चंद चौराहे की तरफ से आ रही दो ट्रक गड्ढों में फंस गई। इसके चलते आए दिन जाम लग जा रहा है। सड़क पर दो से तीन फीट तक के गड्ढे बन गए हैं। कुछ नौकरी पेशा वाले लोग तहसील से गोरखपुर व गोरखपुर से ब्लॉक व अन्य स्थानों के लिए आने जाने वालों के लिए एकमात्र प्रमुख रास्ता है, जिस पर दो से तीन फीट के गड्ढे बन गए हैं और उन गड्ढों में पानी भरा हुआ है। यात्रा के दौरान पानी भरा होने की वजह से गड्ढों का अनुमान नहीं हो पाता है, जिस वजह से यात्री दुर्घटना का शिकार हो रहे हैं, जिसमें अभय साहू, विकास साहू, विक्की चौरसिया, जय कनौजिया, हरेंद्र यादव, मनोज दुबे, सुशील सोनकर, लाला कसौधन, सुरेंद्र गुप्ता सहित अधिक संख्या में लोगों ने इस सड़क की दुर्दशा को देखते हुए संबंधित विभाग से मांग किया है कि जल्द से जल्द सड़कों पर बने गड्ढों की भराई कर दी जाए, जिससे आवागमन सुचारू रूप।
अधिवक्ता मनीष कुमार राय बसपा के जिला कोषाध्यक्ष मनोनीत गोला गोरखपुर। बसपा शीर्ष नेतृत्व ने अपने जिला संगठन में मनीष कुमार राय उर्फ रज्जू राय को पार्टी के प्रति समर्पण को देखते हुए जिला कोषाध्यक्ष मनोनीत किया है। इनके मनोनयन से क्षेत्र के लोगों में हर्ष व्याप्त है। क्षेत्र के लोगों ने संगठन के शीर्ष नेताओं को बधाई देते हुए विश्वास दिलाया कि इनके मनोनयन और सरल स्वभाव से बसपा अपनी ऊंचाई पर पहुंचेगी। बताते चले कि मनीष कुमार राय उर्फ रज्जू राय अधिवक्ता काफी दिनों से बसपा के प्रति समर्पित होकर अपनी सेवा पार्टी के लिए दे रहे हैं। बसपा संगठन मुखिया ने इनके समर्पण भाव को देखते हुए जिला कोषाध्यक्ष पद की जिम्मेदारी सौंपी है। इनके मनोनयन पर अमरीश राय, ग्राम प्रधान अनिल जायसवाल, हरिवंश, धनंजय राय, शिप्पू राय, सुधीर यादव, यशवंत तिवारी, सच्चिदानंद सिंह, कमलेश यादव, शैलेंद्र पांडे, गुड्डू राय, विवेकानंद सिंह सहित आदि लोगों ने बधाई दी है। एनजीओ ने होम्योपैथी की इम्यूनिटी बूस्टर दवा गांव में किया वितरण। गोला गोरखपुर। गोला क्षेत्र के ऊंचा गांव में शुक्रवार को जनजीवन आधार फाउंडेशन नाम की एनजीओ ने ग्रामीणों में होम्योपैथी इम्यूनिटी बूस्टर की निःशुल्क दवा का वितरण करने के पश्चात इसके बारे में विस्तार से बताया। कार्यक्रम का नेतृत्व कर रहे एनजीओ के जनसंपर्क अधिकारी बसंत विश्वकर्मा ने कहा कि जनजीवन आधार फाउंडेशन पंजीकृत एनजीओ है। इसका उद्देश्य समाज में आर्थिक रूप से कमजोर लोगों की मदद करना है। इनके राज्यों में स्थापित इस संस्था के द्वारा सैकड़ों गरीब परिवार की लड़कियों का दहेज रहित विवाह कराया गया है तथा होम्योपैथी के आर्सेनिक एल्बम 30 इम्यूनिटी बूस्टर दवा का वितरित करने का कार्य किया जा रहा है। कार्यक्रम में प्रधान प्रतिनिधि प्रमोद कनौजिया ने भी अपने विचार रखे। इस अवसर पर सत्यनारायण यादव, नंदलाल मौर्य, अमित मौर्य, दीनानाथ, सुखदेव, जोखन कनौजिया, नकुल, सोमनाथ आदि लोग सामाजिक दूरी का ख्याल रखते हुए मौजूद रहे।